तो गाइज़ अगर अपनी तैयारी Unacademy प्लस से करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। और जैसे कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं कि हम लोग का ये है कोड GJAT10, मतलब कि अगर आप Unacademy का कोई भी सब्सक्रिप्शन परचेज करते हैं, अगर आपको टेन परसेंट डिस्काउंट चाहिए तो इस कोड को यूज़ करिएगा तो आपको डेफिनेटली टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा, ठीक है। और साथ ही साथ अगर मान लीजिए हमारा फ्री स्पेशल क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं तो GJAT10 डालिएगा, वहाँ पर भी आप फ्री हमारा क्लास ज्वाइन कर पाएंगे, तो बहुत अच्छा चीज़ है। तो GJAT10 जरूर से जरूर यूज करना, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, Unacademy अगर आप प्लस लेते हैं तो आपको क्या-क्या फीचर मिल जाता है। जैसे कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं कि आपको अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाएंगे, इंडिया के टॉप एडुकेटर मिलेंगे। उसके बाद मान लीजिए आपका जो डेली डाउट हुआ वो क्लियर कराया जाएगा, सिलेबस के अकॉर्डिंग क्लास चलेगा, लाइव टेस्ट, लाइव क्यूज। उसके बाद डेली आपको स्टडी मटेरियल पीडीएफ फॉर्मेट में भी मिल जाए, मतलब कि बहुत चीज़ें यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। अब देखिए गाइस, यहाँ पे हम लोग के गरुड़ बैच स्टार्ट हो चुके हैं एक्स वाई ग्रुप के लिए। तो ये लोग इंडिया के टॉप एडुकेटर सर लोग हैं, जो कि पाँच जनवरी से स्टार्ट होगा और तीस मार्च तक हम लोग का ये एंड हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए एक और हम लोग का पैंथर बैच स्टार्ट हो चुके हैं, NDA बैच, ठीक है। NDA का वैकेंसी भी आ चुकी है उनके लिए, तो नब्बे दिन के पूरा फुल कोर्स है और ये हम लोग का उनतीस दिसंबर से स्टार्ट हो चुका है और थ-, थर्टी मार्च तक ये चलेगा, ठीक है। तो दोनों का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे, दे रखे हैं, आप लोग जाके फटाफट इनरोल कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब देखिए, अगर आप लोग लेते हैं तो आपको परचेज कैसे करना है। सबसे पहले आपको गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करना है, इसके बाद आपको इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। अब देखिए यहाँ पे आपको चूज करना है कितने महीने के लेना है। मान लीजिए आपको बारह महीने के लेना है तो बारह पे क्लिक करना। मान लीजिए आपको एक महीने का ही लेना है, इस पे क्लिक करना। क्लिक कर देंगे, अब आपसे कोड यहाँ पे डालेंगे तो आपको GJAT10 definitely ten percent off, ठीक है। अब देखो डाल देते हैं अगर कोड तो आपको देखो इस तरह का आपको प्राइस दिखेगा, बारह महीने का बहत्तर सौ, तीन महीने का छत्तीस सौ, इस तरह का आपको मिल जाएगा। तो आप लोग जाके परचेज कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए जी, आपको क्यूज कैसे लगाना है, आप सभी को how to join की लाइव क्यूज जो हम लोग क्यूजेज लगाते हैं वो तो आपको मैं डेली बताता भी हूँ। तो देखो आपको यहाँ पे टेस्ट पे क्लिक करना है ज्वाइन क्यूज पे, और यहाँ पे क्यूज आईडी आपसे पूछेगा, क्यूज आईडी डाल के फटाफट आप नीचे ज्वाइन कर दिखा है उस पर क्लिक करके अपना क्यूज लगा लेना, ठीक है। तो आज ही डाउनलोड कर लीजिए अपने मोबाइल में Unacademy Learning App.
तो दोस्तों जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि हम अभी Indian Coast Guard के ऑफिशियल वेबसाइट पर हूँ और हम नीचे आते हैं। नीचे आने के बाद आपको इस पर क्लिक करना है क्रिएट अकाउंट पर, ठीक है। अगर आप पहली बार कर रहे हैं तो आपको क्रिएट अकाउंट पे ही क्लिक करना पड़ेगा। और देखिए अगर मोबाइल में अपने ऑनलाइन कर रहे हैं तो आपको मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे इस तरह का इंटरफेस आपके मोबाइल में खुल जाएगा, ठीक है। चलो हम शुरू करते हैं और वीडियो को पूरा कंप्लीट देखना, तभी तो आपको समझ में आएगा कितने बाई कितने पिक्सल में हम फोटो करेंगे, कितना रखेंगे, हर चीज़ आपको बताएंगे। चलो जी, क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करिए फटाफट। अभी वेबसाइट बिल्कुल सही तरीके से काम कर रहा है। अब देखो यहाँ पे आपको नाम डालना है, पहला चीज़ नाम है, उसके बाद यहाँ पे आपका फादर नाम, मदर नाम, उसके बाद आपको इंडियन चूज कर लेना है, मेल चूज कर लेना है, यस ओके। अब देखो यहाँ पे ईमेल आईडी एकदम सही वाला, बिल्कुल मतलब जिस पे मेल आ सके, जिस पे आपका एडमिट कार्ड आ सके, मतलब वही देना। कंफर्म ईमेल आईडी डाल देना है आप सभी को।
उसके बाद यहाँ पे आपको mobile number ten digit verify email ID आपको डालना है, यस ओके। उसके बाद आपको मैं इतना करके प्रोसेस बताता हूँ, आप आराम से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलो मैं स्टेप बाय स्टेप डाल के आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे डालो A S H Ashish Kumar, yes okay. अब चलो जी, अब यहाँ पे डाल लेते हैं father name R A J E Rajendra Prasad, yes okay. अब यहाँ पे डाल देते हैं अपना मदर नेम, कोई बात नहीं, नाम देखिए जो बी I T A, ठीक है। चलो डाल देता हूँ नाम, हो गया। यहाँ पे हम चूज कर लेते हैं गाइस इंडियन, यस ओके। यहाँ पे मेल चूज कर लेते हैं, यहाँ पे ईमेल आईडी डाल दो जो वेरीफाई मतलब अच्छा बढ़िया वाला हो जिस पे आ सके। <clears throat> आशीष वन टू थ्री हम डाल देता हूँ इस पर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। One two three at the rate Gmail dot com पर डाल देता हूँ। कंफर्म यहाँ पे ईमेल आईडी फिर से हम डाल देते हैं A S H I Ashish, चलो हो गया, कोई दिक्कत नहीं है ना। यहाँ पे ले नहीं रहे भैया, चलो एक मिनट डाल के देखता हूँ, बताता हूँ। चलो जी ये भी ले लिया, यस ओके। थोड़ा सा देखो वेबसाइट धीरे धीरे स्लो हो रहा है, मतलब जो उसका वर्किंग है मतलब स्लो होते जा रहा है। अब यहाँ पे आप सभी को क्या करना है, mobile number ten digit verify email ID, आपको इतना करके प्रोसेस आपको मैं आगे बताता हूँ। तो देखिए दोस्तों, जैसे ही आप क्लिक करेंगे जनरेट पे तो इस तरह का दिखाएगा सक्सेसफुल। यहाँ पे देखिए साफ साफ लिख रहा है O T P send successfully to email Ashish one two three at the rate Gmail dot com and mobile number इतने इतना पर, ठीक है। तो आपको मैं पूरा बताता हूँ प्रोसेस, अब आगे क्या होता है आप बस बने रहिए। तो गाइज़ हमने यहाँ पे ओटीपी डाल दिया। अब देखो जी जनरेट करने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग रहा है गाइज़, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। जनरेट करने में कम से कम 10 मिनट ओटीपी आने में लग रहा है। ईमेल आईडी पे तो बहुत डिले करके आ रहा है, मोबाइल पे तो जल्दी आ जा रहा है, लेकिन ईमेल आईडी पे बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है। आप एक साइड में देख सकते हैं, ऐसे ही आपके पास एक ईमेल आईडी आएगा और एक इसके बगल में आप जिसे दिख रहे हैं ये आपके फ़ोन पे आएगा, ठीक है। चलो इतना कर लेते हैं, इस पर हम सबमिट करते तो गाइस जैसे कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं सक्सेसफुल ऊपर एकदम बिल्कुल, you have sign up successfully, please check your registered email और नंबर, ठीक है। इसमें से उस पर हम लोग का सिस्टम जनरेट पासवर्ड चल गया, ठीक है। अब इस पर हम क्लिक करते हैं, यस ओके। अब हम यहाँ पे लॉगिन करेंगे और पासवर्ड करके उसके बाद यहाँ से फॉर्म भरना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। चलो करते हैं आगे। तो गाइस जैसे कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं फिर से एक बार, क्योंकि वीडियो को पुश कर करके काम ही करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हमने उस तरह का इंटरफेस आपका लॉगिन और पासवर्ड डालेंगे। पासवर्ड आपके मोबाइल नंबर पे ईमेल आईडी दोनों जगह जाएगा, तो अपना ईमेल आईडी जो रजिस्टर्ड किया था वो डाल के उसके बाद नीचे आपका पासवर्ड डालेंगे और उसके बाद जैसे ही उस पर क्लिक करते हैं लॉगिन तो इस तरह का इंटरफेस आपके फ़ोन में दिखेगा। अब आपको यहाँ से चूज़ करना है new password, confirm password click करिए, कैप्चा भरिए, आगे बढ़िए, ठीक है। इतना करके आगे बढ़ते हैं, चलो जी।
तो गाइज़ हमने यहाँ पे अपना पासवर्ड बना लिया खुद से, उसके बाद कंफर्म पासवर्ड बना लेंगे यहाँ पे, मतलब वही जो यहाँ पे डालेंगे यहाँ पे वो डाल के, फिर यहाँ पे कैप्चर डाल के और कंटिन्यू पे फटाफट हम क्लिक कर देते हैं, ठीक है। चलिए क्लिक कर देते हैं, पासवर्ड रीसेट सक्सेसफुली हमने कर लिया, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे हम अपडेट भी कर सकते हैं। चलो हो गया ना, चलो इस पर हम ओके करते हैं। ओके करेंगे तो अब हम लोग का जो मेन प्रोसेस है गाइज यहाँ से स्टार्ट होता हुआ आपको मैं अब यहाँ से आप सभी को कैसे करना है ये सब आराम से पढ़ लेना, पढ़ने के बाद सबमिट पे क्लिक कर देना, ठीक है। चलो मैं उसको चेक बॉक्स को टिक कर लेता हूँ पहले, उसके बाद करते हैं। तो ये जो चेक बॉक्स दिख रहा है इस पर आपको टिक कर देना है, फटाफट टिक कर दीजिए और सबमिट कर दीजिए जल्दी से, ठीक है। चलो जी सबमिट हमने कर दिया। अब भरो जी फॉर्म, अब फॉर्म जल्दी जल्दी आप भरो आप सभी लोग जल्दी जल्दी। अब देखो फॉर्म क्या करना है कैसे करना है आपको मैं हर एक चीज़ बता देता हूँ। पर्सनल इन्फॉर्मेशन आप सभी को यहाँ पे डालना है तो डाल देते हैं यहाँ पे। देखो यहाँ पे अगर आपने रजिस्ट्रेशन किए होंगे यहाँ पे ऑलरेडी बहुत चीज़ें यहाँ पे खुद से उठा लेगा, नाम आपका ले लिया, माता पिता नाम, डेट ऑफ बर्थ भी ले लेगा, ठीक है। उसके बाद इतना आपका देख सकते हैं यहाँ पे सेकेंडरी मेल आईडी दे सकते हैं, ऑप्शनल है, देना चाहेंगे दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आपका इंडियन हो गया, जेंडर मेल भी हो गया, कोई दिक्कत भी नहीं है, ठीक है। अब इतना के बाद हम नीचे आते हैं, नीचे आने के बाद यहाँ पे हम लोग का नंबर हो गया, ओके, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे अलर्ट मोबाइल ऑप्शनल है, कोई दिक्कत नहीं, दे, देंगे तो ठीक है, नहीं देंगे तो वो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे आपका शादी हुआ या फिर नहीं तो आप अनमेरिड मेल पे, आपको तो अनमेरिड ही क्लिक करना है, मैरिड तो क्लिक ही नहीं करना है, ठीक है, yes okay. Aadhaar number optional है, देना चाहेंगे दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है तो दे दीजिए, नहीं है तो कोई बात नहीं है, ठीक है। चलो यहाँ पे फोटो आईडी कार्ड आपको किस तरह का वोटर आईडी कार्ड है, क्या है, ड्राइविंग लाइसेंस है, मान लीजिए मेरे पास आधार कार्ड है, आधार कार्ड कर दिया। Photo ID card number, photo ID card number यहाँ पे आपको देना है वो चीज़, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आप दे दीजिए फोटो आईडी कार्ड नंबर यहाँ पे लगा दीजिए, कंफर्म फोटो आईडी नंबर डाल दीजिए। जैसे कि मान लीजिए आधार नंबर जो होता है यहाँ पे डालेंगे पहले, उसके बाद यहाँ पे भी डाल देंगे, ठीक है। अब देखो जी आगे यहाँ पे आपको cut mark, cut mark two, मतलब कि जो लोग नहीं लिखते हैं एक thumb left hand cut mark on mole क्या क्या लिखते हैं, तो आपको यहाँ पे डाल के अपना सबमिट कर देना, ठीक है। आपको मैं लिख दूंगा, आप जब मैं वीडियो एडिट करूँगा तो वहाँ पे आपको डाल देना है, लेकिन आप हम अपने अकॉर्डिंग डालेंगे ना, आपका कहाँ पे है मोल ऑन फोरहेड क्या डालेंगे आप अपने अकॉर्डिंग डालना, ठीक है, जो जहाँ पे आपका दिक्कत हो, ठीक है। चलो अब यहाँ पे आपका देख सकते हैं, इस पर हम सिलेक्ट पे क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं क्या है, तो जनरल है, ओबीसी है, क्या है, ईडब्ल्यूएस है, एससी एसटी है, क्या है। तो मान लीजिए अगर आप जनरल है तो जनरल पे हम क्लिक कर देते हैं, ठीक है, जनरल पे क्लिक कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, आपको मैं बता रहा हूँ आराम से कर सकते हैं, ठीक है।
डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ पे डाल देंगे फटाफट, आपका जो डेट ऑफ बर्थ है, date of, proof of date of birth यहाँ पे कर दीजिए क्लिक। और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट है तो लगा सकते हैं, नहीं है तो आप टेंथ के पास, अगर आपके पास है टेंथ सर्टिफिकेट, उसमें मेंशन किया होता है कि आपका डेट ऑफ बर्थ क्या, उसमें मेंशन होता है ऑलरेडी, तो उसको आप अपलोड कर सकते हैं। यस ओके, चलो इस पर हम ठीक है क्लिक कर देते हैं टेंथ पे। अब एज रिलैक्सेशन, ठीक है, इस पर हम यस नो जो भी हो कर सकते हैं, नो, ठीक है, ओके। चलो अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे इस पर हम क्लिक कर लेते हैं फटाफट। देखो देखो जी, यहाँ पे पूछ रहा है कि कहने का मतलब है कि अगर आप पहले से इसके लिए एम्प्लॉय है तो वो चीज़ पूछ रहा है, अगर आपके पास है तो यस करना, नहीं तो कुछ मत करना, ठीक है। इस पर अनएम्प्लॉय करके आप आगे बढ़ जाना, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यस ओके, समझ गए ना आप। अगर आपके माता पिता या फिर पापा जो भी है, अगर आप नौकरी करते हैं उनमें Indian Coast Guard पे, तो इस पर क्लिक करना, या फिर प्राइवेट सेक्टर है तो इस पर क्लिक करना, या फिर कुछ भी नहीं है तो इस पर क्लिक करना, या फिर गवर्नमेंट सेक्टर एम्प्लॉयड, तो जो भी हो आप कर लेना, लेकिन बेस्ट रहेगा ये वाला सेकंड वाला टिक कर लेना, ठीक है, अनएम्प्लॉयड। यस ओके, आगे बढ़ते हैं, क्योंकि अब चलो आगे अपलोड फोटो यहाँ पे आप सभी को अपलोड करनी है, देख सकते हैं अपलोड आप सभी को करनी है दस से टेन से सौ के बी के अंदर, दस से सौ के बी के अंदर आप सभी को ये करनी है। उसके बाद इस पर आपको जो अपलोड डेट ऑफ बर्थ जो प्रूफ है सर्टिफिकेट, यानी टेंथ वाला, टेंथ का सर्टिफिकेट यहाँ पे अपलोड करना है, दस से सौ के बी के अंदर बना लेना है। देखिए बनाना कैसे आप सभी को मैं बता दे बता दूंगा अलग से इस वीडियो के बाद। आ, एक आता है आपका रिसाइजर करके नाम है, उस रिसाइजर में फ़ोटो क्लिक कर लेना बढ़िया से एकदम साफ कैम स्कैनर से स्कैन करके, उसके बाद उसमें जाके अपने अकॉर्डिंग बना लीजिएगा। दस से सौ के भी आप रखिएगा, अस्सी से नब्बे बेस्ट रहेगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो इतना कंप्लीट होने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको सेव पे क्लिक करेंगे तो आप फिर क्या करेंगे, आपका जो अगला आएगा वो आएगा आपका फॉर्म फिरने के पर्सनल इन्फॉर्मेशन के बाद आपका पोस्ट सिलेक्ट आपने कर ही लिया। उसके बाद आपका क्वालिफिकेशन डिटेल्स पूछेगा आपसे, ठीक है, क्वालिफिकेशन डिटेल्स आपसे पूछेगा तो उसमें आप भर देंगे। उसके बाद आपका एडिशनल डिटेल्स होगा, फोटो एंड सिग्नेचर रहेगा आपका यहाँ पे। उसके बाद सिटी आपका रहेगा कि सिटी आप कहाँ क्या करना चाहेंगे वो रहेगा। उसके बाद इतना करने के बाद गाइज आपका सिटी के बाद आपका मेक पेमेंट का, उसके बाद आपका इधर देख सकते हैं पूरा दे रहा है कि कैसे कैसे क्या करना है, ठीक है। खैर इतना करने के बाद अगर हम करें तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, लेकिन आपको मैं इतना करके आगे बढ़ता हूँ, ठीक है। चलो
तो गाइज़ हमने यहाँ पे ऑलरेडी सब काम कर लिया, ओके ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो यहाँ से एक चीज़ आपको मैं बताना चाहूँगा गाइज़, आगे चल के थोड़ा सा यहाँ पे देखना। हाँ जी, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो बहुत ज़रूरी है गाइज़, हमने तो ऑलरेडी ये काम तो किया ही नहीं है। अब देखो जैसे मान लीजिए यहाँ पे जनरल वाले के लिए तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आप ओबीसी की कैटेगरी है तो काफ़ी मतलब कि थोड़ा सा लगता है अलर्ट आ गया। अब अलर्ट में कहा क्या रहा है कि देखो भाई date of issues of category certificate, यानी कि आपका ओबीसी कैटेगरी का जो डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट होता है उसका इशू आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट यहाँ पे डेट उसका लगेगा। उसके बाद यहाँ पे कह रहा है कि कैटेगरी सर्टिफिकेट वैलिडिटी, मतलब कि यहाँ पे वो मांग रहा है गाइस। तो एक ध्यान रखिएगा कि जो लोग भी कैंडिडेट ओबीसी की है, ओबीसी वाले स्टूडेंट, उनके लिए date of issue of category certificate ज़रूरी है और कैटेगरी सर्टिफिकेट वैलिडिटी ज़रूरी है, यानी कि मतलब कि सर्टिफिकेट ही ज़रूरी है इसके लिए तो ना, बहुत ज़रूरी है। तो ओबीसी के लिए तो नहीं है, ओबीसी के लिए तो कोई, ओबीसी के लिए है, जनरल के लिए नहीं है। एससी के लिए भी क्या फंडा है देख लेता हूँ। ओबीसी के लिए यहाँ पे भी ज़रूरी है, देख सकते हैं यहाँ पे उनके लिए भी कह रहा है। तो भैया जनरल वाले को तो ठीक है, अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जनरल वाले में तो मांग ही नहीं रहा है, देखो जनरल में कुछ नहीं मांग रहा है, और लेकिन ओबीसी और एसटी एसटी जो भी है उनका तो भैया मांग रहा है, ठीक है। तो बनवाना तो पड़ेगा वो सर्टिफिकेट आपको, उसके बिना तो काम ही नहीं होगा। मेरे पास तो है ही नहीं तो मैं अप्लाई कैसे करूँ। अब देखो यहाँ पे आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा गाइस, ठीक है, वो आपका इशू डेट और आपका यहाँ पे वैलिडिटी डेट की कब तक उसका वैलिडिटी है, ठीक है। तो ये पहले इतना करने के बाद ही आगे प्रोसेस होगा, बट कुछ ज़्यादा नहीं है। इतना करने के बाद आप सेव पे क्लिक करना तो आपका जो इंटरफेस आगे दिखेगा, यही सब आगे इंस्ट्रक्शन ये सब देख लेना। प्रोफेशनल पर्सनल इन्फॉर्मेशन आपने भरी दिया, उसके बाद पोस्ट आप सिलेक्ट करेंगे, ठीक है, सिलेक्शन। उसके बाद देखो आपका जो मेन चीज़ आएगा, आपका फोटो एंड सिग्नेचर आएगा। उसके बाद आपका सिटी आएगा चूज करने का, आपको मैं बता देता हूँ ऊपर ऊपर प्रीव्यू आएगा देखने का, कोई डाउट तो नहीं है, कोई कहीं सुधार तो नहीं करना है ना। उसके बाद आपका मेक पेमेंट का ऑप्शन आएगा, उसके बाद एप्लीकेशन स्टेटस आप देख पाएंगे, ठीक है। तो यही था गाइस जितना प्रो प्रोसेस। अगर आपको कहीं डाउट है, कहीं दिक्कत है तो हमसे ज़रूर पूछ लीजिएगा कॉल करके, ठीक है। चलो गाइस अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है, आराम से साइबर कैफे में जाना, वहाँ पे सब चीज़ फॉर्म भरे जाएंगे, ठीक है। चलो thank you so much, love you all guys.